शुरुआत करते हैं दोस्तों आज के न्यूज़पेपर का। हम चूँकि आज की डेट में द हिंदू का न्यूज़पेपर नहीं आया है, इसलिए हम indian express को डिस्कस कर रहे हैं। पहली जो न्यूज़ आई है वो यूएस से रिलेटेड आई है। इंडिया और यूएस के रिलेशन को ये न्यूज़ बताती है। संबंध ऐसे बताए जा रहे हैं एजुकेशन के मामले में, किस प्रकार से भारतीय स्टूडेंट अमेरिका जाते हैं, ऐसी कौन सी चीज़ की पढ़ाई करने के लिए वो लोग ज़्यादा जा रहे हैं। पिछले 10 साल का डाटा आप उठा करके देखोगे तो ऐसी कौन सी पढ़ाई कर रहे हैं वो जिसके चलते चलते स्टूडेंट की संख्या डबल हो गई है। तो आपको गैस करना है कि ऐसा कौन सा सब्जेक्ट है जो इंडियन स्टूडेंट को खींच रहा है यूएस की तरफ में, और यहाँ पर क्लू दिया जा रहा है कि ये इंजीनियरिंग नहीं है। तो ऐसे स्टूडेंट जो कि मैथ्स लेकर के पढ़ाई कर रहे हैं, कंप्यूटर साइंस में डिग्री कर रहे हैं, लगभग 10 साल में इनकी संख्या दुगनी हो गई है। तो देखा जाए ना तो आज के टाइम में इंजीनियरिंग करने के लिए <clears throat> आजकल कोई बाहर जा नहीं रहा है। इंजीनियरिंग जो है इतना मोस्ट पॉपुलर अटेंशन नहीं रहा है इंडियन स्टूडेंट के स्टूडेंट के मामले में to the United State for higher education. कुछ प्रोग्राम्स है जैसे कि मुझे मैथ्स में डिग्री करना है, कंप्यूटर साइंस में मुझे अच्छी पढ़ाई करना है, ये टॉप स्पोर्ट माना जा रहा है इन ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस। मैं इन चीज़ों को ज़्यादा प्रेफरेंस दे रहा हूँ ओवर द पास्ट डिकेड, यदि हम पिछले दशकों की बात करें। ये एनालाइज किया गया था indian express के द्वारा ओपन डोर डाटा, जिसको कंपाइल किया गया था यूएस स्टेट डिपार्टमेंट और non profit institutes international education के द्वारा। नंबर हमें क्या बता रहे हैं, 2009 और 10 के बीच में 38% या फिर 40,700 इंडियन स्टूडेंट इनरोल्ड हुए थे कहाँ पर, इन यूएस इंजीनियरिंग प्रोग्राम, 40,000। बीस इक्कीस में, बीस इक्कीस में ये जो प्रपोर्शन है स्टूडेंट का इंजीनियरिंग के मामले में 29% हो गया, मतलब अंठावन हज़ार नौ सौ सत्तावन इक्कीस बाईस का। The rise in absolute number in sync sync with the overall increase in the number of Indian student in the US. बहुत ज़्यादा हम देख रहे हैं वृद्धि देखने को नहीं मिली है। अब इसी टाइम में यदि हम बात कर लें इंडियन स्टूडेंट की संख्या की, जो कि पढ़ाई कर रहे थे मैथ्स लेकर के या फिर कंप्यूटर साइंस डिग्री के प्रोग्राम, ये लगभग डबल हो गई है। 19% हुआ करते थे पहले, वो बढ़कर के 36.8% हो गया है।
ठीक है, यदि हम बात कहें तो बीस हज़ार सात सौ उनहत्तर इंडियन स्टूडेंट यूएस में स्टडी कर रहे थे maths and computer science higher education level में। एज़ कंपेयर्ड यदि हम करें तिहत्तर हज़ार दो सौ अंठानवे इन इक्कीस बाईस। ठीक है, अब ये जो ट्रेंड है ना <clears throat> आगे जारी है। तो ये तो थी हमारी पहली न्यूज़ कि बच्चे आखिर यूएस जा क्यों रहे हैं पढ़ाई करने के लिए। इसके बाद जो सेकंड न्यूज़ आई है वो आरबीआई से रिलेटेड आई है। ठीक है, आरबीआई रिले आरबीआई से रिलेटेड ये न्यूज़ आई है, हाई इंटरेस्ट कॉस्ट में force RBI to cut dividend to government. बताया जा रहा है ऐसा कौन सा रीजन है जिसके चलते चलते आरबीआई का जो पैसा है सरकार को कम मिल पा रहा है, इंटरेस्ट रेट हाई करने के चलते चलते। इंटरेस्ट रेट हाई करने के चलते चलते ही ऐसा रीजन मैंने यहाँ पर बताया जा रहा है। तो हम शुरुआत करते हैं और देख लेते हैं। देखिए, सरप्लस, जितना भी सरप्लस अवेलेबल है आरबीआई के पास, ठीक है, अब इसको क्या काम करता है, आरबीआई ट्रांसफ़र कर देता है आरबीआई डिविडेंड के रूप में केंद्र सरकार को। लेकिन यहाँ पर दिक्कत वाली बात ये हो गई है, करंट फाइनेंशियल ईयर की यदि हम बात करें जो कि एंड हो जाएगा मार्च 2023 में, because of higher expenditure incurred by the central bank, यहाँ पर हाई एक्सपेंडिचर हमें देखने को मिला है, ज़्यादा खर्चा देखने को मिला है किसके द्वारा, सेंट्रल बैंक के द्वारा। ऐसा क्यों हुआ? <coughs> रीजन बताया जा रहा है राइजिंग इंटरेस्ट रेट्स। तो आरबीआई ने क्या काम किया है ना, अभी हाल में आप न्यूज़ देखोगे तो कई बार इंटरेस्ट रेट को बढ़ाया है। इंटरेस्ट रेट को बढ़ा बढ़ा के उसने मार्केट की जो महंगाई है ना उसको कम करने की कोशिश किया था, मतलब मार्केट का जो पैसा है उसको खींचने का काम किया था। तो लेकिन इसमें मार्केट से पैसा आपने खींचे ज़रूर हैं, लेकिन जब बात आ जाती है कि आपने बैंकों से भी पैसा लिया, बैंकों के पास का भी पैसा आपने यदि खींचा है, बैंक यदि आरबीआई को पैसा देंगे तो जाहिर सी बात है इंटरेस्ट उनको मिलेगा। तो आरबीआई ने क्या काम किया था, इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिया था। इसमें फ़ायदा किनको हुआ, बैंकों को हुआ, क्योंकि आपने इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिए हैं। तो यही एक्सपेंडिचर की बात यहाँ पर करी जाती है कि आरबीआई को ज़्यादा पैसा देना पड़ गया बैंकों को, इसी के चलते चलते <clears throat> केंद्र सरकार को कम डिविडेंड मिला है। आरबीआई ने ट्रांसफ़र कर दिया था लोअर सरप्लस ऑफ तीस हज़ार तीन सौ सात करोड़ रुपया फाइनेंशियल ईयर 2022 की बात करें तो, और पिछले फाइनेंशियल ईयर की बात करें तो निन्यानवे हज़ार एक सौ छब्बीस करोड़ रुपया दिया था सेंट्रल गवर्नमेंट को। तो ये लोवेस्ट माना जा रहा है पिछले टेन साल में यदि हम देखेंगे तो।
इसका मतलब ये है, भले ही आरबीआई महँगाई को कम करने के लिए इंटरेस्ट रेट को बढ़ा देता है, लेकिन इसमें नुकसान केंद्र सरकार का ही होता है। तो रिवर्स रेपो के अंतर्गत क्या होता है, RBI borrows from banks. Reverse repo के अंतर्गत क्या काम करता है, आरबीआई बैंकों से पैसे उधार लेता है। वहीं यदि हम बात कर लें रेपो विंडो के अंतर्गत आरबीआई उधारी देता है इन बैंकों को। रिवर्स रेपो रेट अभी कितनी है, तीन दशमलव तीन पाँच परसेंट है और रेपो रेट है छः दशमलव दो पाँच परसेंट। ठीक है, तो <clears throat> जो रिवर्स रेपो रेट है वो कम है और जो रेपो रेट है वो ज़्यादा रखी गई है। इसके बाद देखते हैं कि यहाँ जो एक्सप्लेनेशन वाला पेज है यहाँ पर बताया जाता है ऐसे कौन-कौन से रीज़न हैं। तो तीन प्रमुख कारण यहाँ पर बताए गए हैं जो कि प्रभावित कर रहे हैं आरबीआई के डिविडेंड को, जो कि केंद्र सरकार को मिलता है। पहला रीज़न बताया जा रहा है इंटरेस्ट रेट। अब इंटरेस्ट रेट का मतलब ये है कि जब बैंक अपने पैसे को आरबीआई के पास में रखते हैं तो सेंट्रल बैंक उनको कितना इंटरेस्ट रेट लगा रहा है। दूसरे नंबर की बात यह है, ठीक है, हमारे जो रुपए की वैल्यू है ना, रुपए की जो, रुपए का जो मूल्य है डॉलर के मुकाबले में कम होते जा रहा है। तीसरा रीज़न ये है, जो बॉन्ड प्राइसेस हैं उनमें भी गिरावट देखने को मिली है। RBI had to provide for mark to market losses. इसके बाद वाली न्यूज़ हम देखने वाले हैं येती एयरलाइंस काठमांडू पोखरा फ्लाइट से रिलेटेड। लगभग बहत्तर लोगों की डेथ, ठीक है, एटलीस्ट अड़सठ लोगों की डेथ हो गई है जब एक डोमेस्टिक फ्लाइट, इसमें टोटल थे बहत्तर people on board including five Indians, इसमें पाँच इंडियंस भी शामिल हैं। ये क्रैश्ड हो गई है into gorge just before landing at the newly opened airport Pokhara on Sunday. ठीक है, नया सा ओवर एयरपोर्ट खोला जाना था पोखरा एयरपोर्ट, ठीक है, वहाँ पर इसको लैंडिंग करना था, संडे के दिन की ये बात है। तो ये जो गॉर्ज है, गॉर्ज में इसका क्रैश हो गया है। ये जो प्लान है ये क्रैश हो गया था कहाँ पर, banks of the Seti river between old airport and the new airport. दो एयरपोर्ट के बीच में सेती रिवर पड़ती है और सेती रिवर के किनारे ही ये नदी में, ये प्लेन में दुर्घटना हुई है।
तो अब हम सेती रिवर के बारे में कुछ बेसिक फैक्ट देख लेते हैं। तो ये जो सेती रिवर है, सेती रिवर नेपाल में बहती है, ठीक है, और जो करनाली रिवर है ना, उसकी एक सहायक नदी है। सेती रिवर ओरिजिनेट होती है स्नोफील्ड एंड ग्लेशियर्स से। लगभग ये जो ट्विन पीक्स है एपी और नामफा, ठीक है, जो पहाड़ियाँ हैं जहाँ पर ग्लेशियर्स जमा हुआ है साउथ वाले हिस्से में, यदि हिमालय की बात करते हैं तो हिमालय के साउथ वाले रीजन की तरफ जाते हैं तो एपी और नामपा ये दो चोटियां हैं जहाँ से ये निकली हैं। ये जो एरिया है ये ट्राई जंक्शन पर पड़ता है, जहाँ पर नेपाल की बॉर्डर है, इंडिया की है, इंडिया मतलब कुमाऊं और उत्तराखंड वाला एरिया, और चाइना तिब्बत वाला एरिया। सबसे पहले ये जो नदी है साउथ ईस्टर्ली डायरेक्शन में फ्लो करती है, इसके बाद टर्न हो जाती है और फ्लो करना चल, चालू कर देती है साउथ वेस्ट वाली दिशा में, and finally south easterly again before joining the Karnali या फिर घाघरा रिवर। किससे जाकर के मिलती है ये? करनाली या फिर घाघरा की एक सहायक नदी है। यहाँ पर ये मैप है, यहाँ से सारी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। जैसे कि हमने बात करे थे कि ये नेपाल का जो साउथ वाला हिस्सा है, वो हिमालय का जो साउथ वाला हिस्सा है, उसकी दो दो चोटियाँ हमने देखे थे, वहाँ से ये निकलती है। यहाँ से ये निकली है, ऐसे साउथ में आई, साउथ से फिर सीधी अपनी डायरेक्शन को इसने चेंज कर ली, किधर जाने लगी, पूरब की तरफ जाने लगी, और आकर के ये करनाली रिवर या फिर घाघरा रिवर से जाकर के मिल जाती है नेपाल में ही। फिर ये करनाली रिवर इंडिया होते हुए पानी अपना बहाती है। इसके बाद फिर से यदि हम आरबीआई वाली न्यूज़ को डिटेल में डिस्कस करें तो बॉन्ड प्राइस को लेकर के बताया जा रहा है कि वर्ल्ड वाइड यदि हम देखें तो बॉन्ड प्राइस जो हो रहा है, बॉन्ड प्राइसेस में जो गिरावट आ रही है, इसका असर भी पड़ता है सेंट्रल बैंक की इनकम में। इसके साथ साथ में हम देख रहे हैं जो रुपया की वैल्यू है पिछले 12 महीने में 10% गिर गई है। RBI can bank on the contingency fund which was eight तीन लाख दस हज़ार नौ सौ छियासी, नौ सौ छियासी करोड़। ये डाटा है 2022 का। In the case of any emergency requirement, emergency requirement के हिसाब से मुझे इतना पैसे अलग से रखना है। Currency and gold, gold revaluation account to manage the exchange and gold valuation losses. CGRA, ये जो सेंट्रल बैंक क्या काम कर सकता है, can tap the currency gold revaluation account to manage the exchange and gold valuation losses. यहाँ पर अपना हाथ वो रख सकता है यदि उसको लग रहा है कि कहीं पर लॉसेस मुझे हो रहा है।
अब बताया जा रहा है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने डिप्लॉय कर दिया है लगभग तीन सौ इकसठ बिलियन डॉलर, तीन सौ इकसठ billion dollar in foreign securities as सितंबर 2022। इतना पैसा उसने फॉरेन सिक्योरिटी में इन्वेस्ट करके रखा है। अब जो हायर डिविडेंड है transferred by the RBI specially since 2018-19 has offered some relief to government as it tackled the an economic slowdown even before the pandemic spread its tentacles. तो आज के टाइम में क्या हो गया है ना, महँगाई को हैंडल करने का काम भी आरबीआई ने अपने हाथ में ले लिया है। इसी के चलते चलते ये सारी चीज़ें हम देख रहे हैं। बिमल जालान कमेटी की यदि हम बात करें, which looked into the RBI's economic capital framework, तो सेंट्रल बैंक ने ट्रांसफ़र कर दिया था an all time high amount एक लाख एक दशमलव सात छः lakh crore to the government in अठारह उन्नीस। इतना पैसा आरबीआई ने सरकार को दिया था। आरबीआई नॉर्मली क्या काम करता है, डिविडेंड को पे करता है सरप्लस इनकम से उसकी जो भी हो रही है, सरप्लस पैसा उसके पास जो है उसी का डिविडेंड आरबीआई किसको देता है, सरकार को देता है। Income it earns on investment and valuation changes on its dollar holding and the fees it get from printing currency among others. ये सारी उसकी कमाई है, ठीक है। आरबीआई की कमाई के यहाँ पर माध्यम बताए गए हैं कि देखिए ये जो है कुछ इन्वेस्टमेंट के माध्यम से, इसके साथ साथ में वैल्यूएशन चेंजेस करते रहता है डॉलर रखने के चलते चलते, इसके साथ साथ में इसको कुछ प्रिंटिंग करेंसी की भी फीस मिल जाती है, ये उसकी कमाई होती है। यदि रुपया का डिप्रिसिएशन हो जाता है डॉलर के मुकाबले में, तो वही हम देख रहे हैं कि जो सरप्लस का ट्रांसफ़र है वो इसको प्रभावित करता है। इसके बाद सीधे चलते हैं हम एडिटोरियल वाले पेज में और देख लेते हैं प्रमुख एडिटोरियल को। तो पहला जो एडिटोरियल हम देखने वाले हैं, इंडिया में जो रोड एक्सीडेंट हो रहे हैं उसको कैसे करके हम रोक सकते हैं। हम पूरे इंडिया की बात कर रहे हैं तो हमारे पास डेटा अवेलेबल है नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो का। इसकी रिपोर्ट से हमें पता चला है कि 4 लाख रोड एक्सीडेंट केसेस आए थे 2021 में, इसमें 1.5 लाख तो मौतें हो गई हैं। अब बाई 4% फ्रॉम 2017, 2017 और 2021 के बीच का गैप 4% की वृद्धि देखने को मिली है।
इस फैक्ट के बावजूद कि each of these casualties leaves a human tragedy in its wake, society remains numb and unresponsive. हमें पता है, ठीक है, कि यदि एक्सीडेंट हो रहा है तो उसका क्या रिजल्ट रहेगा, इसके बाद भी हमारा जो समाज जो है ना इस बात से सीख नहीं लेता है। ये जो रोड डेथ हो रही हैं ये रूटीनली इनको हम मान ले रहे हैं एक्सीडेंट के बराबर। ये कंट्रीब्यूट कर रही हैं public inaction against this preventable killer, जबकि हम इसको रोक सकते हैं। ठीक है, अब हम ये सोच रहे हैं कि ये जो है अनअवॉइडेबल है and an accepted cost of travel. ठीक है, आपने यात्रा करे हो उसी का ये परिणाम है। जस्ट हम बोल देते हैं कि accident just happen, but they do not just happen, लेकिन वो ऐसे ही नहीं घटित हो जाते। दिसंबर और सितंबर की यदि हम बात कर लें, दिसंबर एंड सितंबर ऑफ 2022 की, महाराष्ट्र हाईवे पुलिस, इसके साथ साथ में दिल्ली ट्रैफिक पुलिस, दोनों ने ही ये प्रूव कर दिया है कि ये जो चेंज पॉसिबल है and broke away from this practice. In its report the Delhi traffic police noted, Delhi police ने क्या नोट करी है कि ये जो एक्सीडेंट है ना, एक इवेंट है जो घटित होता है एक चांस के द्वारा या फिर दैट इज विथआउट अपारेंट और डेलिबरेट काज, बिना कारण के ये घटित नहीं होता है। आगे बताया जा रहा है कि हमारे पास कुछ सेफ्टी के रिकॉर्ड मौजूद हैं जिनसे ये पता चलता है कि ये जो रोड की डेथें हो रही हैं ये प्रिवेंटेबल है। कैसे करके? स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट एक्शन के द्वारा। इसमें इंक्लूड है कंप्रहेंसिव अप्रोच रोड सेफ्टी के ऊपर, इसमें इंक्लूड है प्रायोरिटी देना एक्सेसिबिलिटी ओवर मोबिलिटी, मोबिलिटी के ऊपर आपको प्रायोरिटी देना है। इसके बाद walking, cycling and smart urban planning. ठीक है, आपको वॉकिंग, साइकिलिंग, इसमें आपको प्रायोरिटी दीजिए, ठीक है, इसके बाद ही वाहन को आप उठाइए। इसके साथ साथ में हमारे जो शहर बनाए जा रहे हैं वो भीड़ भड़क्का को सह सकें, ऐसा ना हो कि भीड़ इतनी ज़्यादा हो जाए, इतना ज़्यादा रचफच हो जाए कि वहाँ से आपकी गाड़ी ही ना निकल सके, कोई आ रहा है हाई स्पीड में ठोक के चला जा रहा है।
इसलिए हमें जो है स्मार्ट अर्बन प्लानिंग करना है। जैसे कि रोड जो रहती हैं, रोड के बीच में आप डिवाइडर बनाइए, जहाँ पर चार रास्ते कट रहे हैं वहाँ पर आपको चौराहे बनाना ही है। बिना डिवाइडर के बहुत ज़्यादा एक्सीडेंट होता, बिना चौराहे के एक्सीडेंट होता है, इसलिए हमें थोड़ी सी प्लानिंग भी करना। साइकिल वालों के लिए थोड़ी सी रास्ता छोड़ना है, पैदल चलने वालों के लिए हमें थोड़ी सी रास्ता है छोड़ना है। इस प्रकार से हम स्मार्ट अर्बन प्लानिंग कर सकते हैं। तो जैसे कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट, क्रॉसवाक बनाना है, बाइक की लेन बनाना है, over high speed driving and car dependency. यदि हम दूसरे शब्दों में कहें तो low cost low technique intervention को हम एडॉप्ट करेंगे प्रत्येक सिटी में, हर स्टेट में। इसके साथ साथ में पॉलिटिकल विल की भी ज़रूरत है। अब रोड जो क्रैशेस हो रहे हैं, जैसे कि एक्सीडेंट की बात करें, अब यहाँ पर हम ये समझ लेते हैं कि एक्सीडेंट को लेकर के इतनी भी ज़्यादा कोई अर्जेंसी नहीं है, ना ही किसी प्रकार का सपोर्ट मिल पाता है क्रूशियल इंटरवेंशन को। इसी के चलते चलते हम क्रैश को नहीं प्रिवेंट कर सकते। Rightly using the term crash is a commendable step by the Delhi Traffic Police, and it is hoped that other spanning government agencies, media outlets and the general public will similarly follow suit. जैसा पुलिस प्रयास कर रही है वैसा ही प्रयास यहाँ की नागरिक के द्वारा किया जाना जरूरी है। अब हम बात कर लेते हैं प्लेन के द्वारा जो दुर्घटनाएँ हो रही हैं, प्लेन जो क्रैशेस हो रहे हैं, एयरक्राफ्ट जो क्रैशेस हो रहे हैं, इसको लेकर के हम कितना ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। तो सरकार को ज़्यादा से ज़्यादा कठोर सेफगार्ड वाले नियम बनाने की ज़रूरत है ताकि इंश्योर किया जा सके फ्यूचर में इस प्रकार के इवेंट ना हो, इनसे हम प्रिवेंट हो सकें। प्रिवेंटिव एक्शंस हैं जैसे कि safe infrastructure, professional management, highly trained and skilled staff रखना हमको, हमारे जितनी भी इक्विपमेंट हैं उनका टाइम टाइम पर मेंटेनेंस करना है। इसके साथ साथ में strictly followed standard operating procedure, जिस जो मानक तैयार किए गए हैं काम करने के, उन मानकों को हमें फॉलो करते हुए चलना है, शॉर्टकट में नहीं चलना है। All contribute toward making air travel the world's safest form of transport per kilometer. ये सारी बातें हैं जिसके हिसाब से हम कह सकते हैं यदि हम एयर के माध्यम से।